नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टू लेट्स करेक जुडिश्री, कल से हम लोग ये सब लोग सुन रहे हैं कि नीट स्टुरेंट्स के लिए हम लोगों को जस्टिस चाहिए, जस्टिस फॉर्दा नीट स्टुरेंट्स, आखी लिए पूरा का पूरा जो ये नीट का एक्जाम होता है, बेसी के लिए पेपर किस चीज का होता है, आपको एक इक चीज में आपको इस लेक्चर में क्लियर करूंगा, कि जो नीट के पीछे, जो यहां पे पिछले दो दिनों से लगातार जहां पर लोग सबा एलेक्शन के रिजल्ट आ रहे थे, वहीं पर काफी सारे स्ट रहे थे, कि जस्टिस फॉर दा नीट का एक्जाम वापिस से करवाना चाहिए, तो यह पूरा का पूरा इशू क्या है, इसके रिगार्डिंग हम इस पर्डिकुलर क्लास में बात करने वाले, तो यूसी होता कि है कि जो नीट का एक्जाम है ना, यह बेसीकली प्लस टू के बाद, यानि कि जब हमें कॉलिज में अडमिशन लेनी होते है, प्लस टू के बाद, मेडिकल स्टुएंट्स के लिए एक्जाम होता है, जिसके तुरू बच्चे अलग-अलग मेडिकल स्टीम में अडमिशन लेते हैं, जैसे कि MBBS, MBBS एक ऐसी स्टीम है, जो कि बच्चों को ये बोल रहे हैं कि उनके साथ गलत हुआ है, पेपर वापिस से करवाना चाहिए, और ये कोई एक या दो बच्चे यहाँ पर नहीं बोल रहे हैं, पूरा देश यहाँ पर चाहिए आप कोई भी YouTube वीडियो देख लो, किसी भी एजुकेटर की वीडियो देख लो, सारे के सा और जून तो बहुत ही बड़ी यहाँ पर एक पॉइंट बन जाता है, कि चार जून को एक्चुली होता है, चार जून को मैं पता है, कि लोग सभा के एलेक्शन के रिजल्ट्स भी आते हैं, और यह जो पूरा का पूरा नीट का पेपर होता है, यह फिफ्ट ऑफ मई, यान मैं बात वापिस बोल रहा हूं, डिजीटल यहाँ पर प्रोटेस्ट हो रहे है, टीचर्स भी कर रहे हैं, और बच्चे भी यहाँ पर डिजीटल प्रोटेस्ट कर रहे हैं, कि हम लोग यहाँ पर ऑनलाइन, सब के सब बच्चे यहाँ पर एकठे हो के, सरकार को यह बोल रह कि उनके साथ कहीं न कहीं यहां पर अन्याय हुआ है और उनको यहां पर न्याय चाहिए इसी कारण अब वो लोग सुप्रीम कोड भी जा चुके यह पूरे के पूरे के सी की बात करते हैं का जैँनके सुप्रीम चाहिए नीट का विजल्ट यहां पर अॉट होता है तो लेट मी टैल Albert लगब्रबग लगेगा और यह रिजल्ट अनाउंस होना था 14th of June को जो कि डिसाइडी डेर थी कि 5 मई को पेपर होगा और 14th of June को यहां पर रिजल्ट अनाउंस होगा बट होता है कि 4 June वाले दिन जब पूरा का पूरा देश लोकसभा के इलेक्शन्स को देख रहा होता है कि कौन हमारे देश का परदान मंतरी बनेगा उसी समय NTA यानि कि नेशनल टेस्टिंग अजेंसी जो की नीट के एक्जाम को यहां पर कंड़क करवाती है वो यहां पर रिजल्ट तभी के तभी दे देती है नीट यूजी का यानि कि नीट अंडर ग्रेजुट अड्मिशन्स का जो की MBBS और प्लस्टू के बाद जो भी सारी medical streams होती है उनमें admissions के लिए यह पूरा पूरा paper होता है अब यहां पर जब result आता है न तो सबसे बड़ी बात ही आती है कि total यह paper इस paper में हमें 180 questions देखने को मिलते है नॉर्मल जैसे कि हम लोग judiciary का paper देते हैं UPSC का paper देते हैं उसी तरह स 180 questions है और हर question के 4 marks आपको मिलते हैं अगर आपने answer सही किया तो 4 marks आपको मिलेंगे यानि कि total paper यहां पर 720 marks का हो गया very very simple thing कि total 180 questions है चार marks का question total है पर 720 marks का paper हो गया और अगर आपने कोई answer गलत कर दिया तो उस case में minus 1 यहां पर negative marking भी है but you see यह पहली बार हमारी देश में होए कि need जैसे exam में जो की काफी difficult exam माना जाते हैं कि बहुत सारे बच्चे plus 2 के बाद जिनको MBBS करने जिनको आगे doctor बनना है वह इस particular stream में जाते हैं और MBBS में जाने के लिए हम लोग अक्सर सुनते रहते हैं कि बच्चों को काफी बाद donation भी देनी पड़ती है क्योंकि MBBS colleges में admission जल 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 नहीं मिलती यूसी जब result आता है न तो यह देखने को मिलता है कि 67 students आउट ओफ 24 लैक स्टुडेंट्स जो की 24 लैक स्टुडेंट बच्चा पेपर देता है 67 स्टुडेंट्स यहां पर सब के नंबर बराबर है और सब यहां पर 720 आउट ओफ 720 मार्क्स यहां पर स्कोर करते हैं तो सी सार इतने मार्क्स का वेपरता इंके यहां पर माय्क्स भी है जिसके कारण ये एक इस खड़ा हो जाता है कि मान लो कि हम लोग यह तो नहीं बूल सकते हम लोग यहां पर किसी की credibility व्ल्टी की उपर तो यहां पर शक नहीं कर सकते कि एक बच्चा 720 में से 720 मार्क्स कैसे लेकिया सकते हैं हम लोग क्रेडिबिल्टी के उपर शक नहीं कर सकते अगर कोई स्टूरेंट अच्छे से पढ़ रहे तो उसके आ भी सकते हैं यहां पर इश्यू जो उड़ता है वो यह उड़ता है कि यह जो 67 स्टूरेंट्स से इन में से काफी सारे स्टूरेंट्स इंका सेंटर भी एक ही था और अभी अभी पता लगा कि इन बच्चों को जब यहां पर इंका इंटर्व्यू लिया गया इन से भी पता लगा कि काफी सारे स्टूरेंट्स जिन्नों ने टॉप किया है जिनके सब के सब 70-70 मार्क्स हैं वो एक ही classroom में बैड़के paper दे रहे थे यह भी यहाँ पर पता लगा है जिसके कारण यह need के paper को एक scam बताया जा रहा है कि यहाँ पर एक बहुत बड़ी students के साथ cheating हुई है students के साथ एक बहुत बड़ी cheating हुई कि paper already यहाँ पर leak paper था यूसी टोटल यहाँ पर ट्वंटी फॉर लेक्स्ट ने पेपर दिया अब यहाँ पर बच्चे क्लेम कर रहें कि बच्चे यहाँ पर बोलें कि नीट यूजी सी का पेपर वापिस से कंदक करवा जाए इसको यहाँ पर कैंसल किया जाए क्यूंकि ओल इंडिया रैंक पर हमें यहाँ पर 67 स्टुटेंट्स देखने को मिल रहें अब देखिए सबसे बड़ी बात कि एक्जाम यहाँ पर पांच मही को हुआ और रिजल्ट यहाँ पर है फोर्थ ऑफ जून को यहाँ पर दिया गया इवन दो जो प्री डिसाइडी डेट थी वह यहाँ पर 14 ऑफ जून होने वाली थी कि 14 जून को रिजल्ट आएगा बट ऑल्रेड़ी दस दिन पहली यहाँ प राहूल कांदी जब पूरे देश में चल रहा था कि बाई सब सारे के सारे लोगों का दियान वहां पर होगा उसी समय यह रिजल्ट यहाँ पर नैशनल टेस्टिंग अजेंसी जो की नीट का एक्जाम कंडग करवाते हैं उसकी वेबसाइड पर हमें देखने को मिलता है तो को यहाँ पर क्वालिफाई कर रहें आउट ओफ 24 लेक्स इतनी कट ओफ भी कभी नहीं गई और इतना सक्सेस रेट भी कभी एक्जाम में नहीं हुआ और हम लोग अगर देखे ना तो आल ओवर इंडिया हमें जो MBBS की सीट देखने को मिलती है और MBBS एक ऐसी डिग्री है जो तो कि सारे के सारे बच्चे अगर नीट का एक्जाम दे रहें तो उनको सबसे पहले MBBS में जाने जैसे कि हम लोग देखते कि अगर किसी बच्चे ने UPSC का एक्जाम देना है तो सबसे पहले वह IES बनने की देखता है फिर वह IPS की सोचता है उसी तरह से अगर यहां पर कोशन है और चार नंबर का एक कोशन है तो यानि की टोटल सेवन टुवन्टी माक्स का एक्जाम है तो कोई बच्चा यहां पर ऐसा तो होगा जिसका यहां पर एक कोशन गलत हुआ हो या फिर कोई कोशन उसने अटेंट ना किया हो बट हमें क्या देखने को मिल रहे है कि 67 स माक्स यहां पर ले रहे हैं सारे के सारे यहां पर टॉपर है बट सबसे बड़ा यहां पर कोशन ही उड़ता है जब बच्चों ने स्क्रीन शोट बेगना शुरू किया बच्चे यह बोल रहे हैं कि स्कोर बोर्ड पर ना 718 एंड 719 माक्स भी दिखाए गए विच इस 279 कोशन सही किए तो उसके मांक्स कितने बनगे उसके मांक्स बनेंगे यहां पर 716 1716 मांक्स बन जाएंगे और अगर किसी बच्चे ने 180 किये तो उसके 720 बन जाएंगे अगर नेगिटीब मारकिंग है और आपने एक भी कोश्चन गलत कर दिया तो आपके मार्क्स 1716 सी भी एक माइनस हो जाएगा और 750 आएंगे तो इस 718 719 मार्क्स किस तरह से मिले है जो कि किसी भी तरह से पॉसिबिल्टी नहीं है अब मैं आपको यहां पर एक अलग से एक उसके रिगार्डिंग भी आपको दो दो तीन तीन नंबर यहां पर दिये जाएंगे उन सब बच्चों को जिनको यहां पर टाइम कम मिला था बड़ अगें डिस इस नोड़ा मेकैनीजम यह कोई मेकैनीजम नहीं है कि आप किस तरह से किसी बच्चे को अगर दो मिर्ट कम मिले तो आपने उसको दो मार्क्स दे दिये अब यह बोल रहे हो कि इन यह सारे के सारे बच्चे जिनके 718 718 ए 719 मार्क्स आई है क्या यह सारे के सारे कोशन सही कर रहे थे जो की हम यह नहीं बोल रहे कि बच्चों की क्रेडिबिल्टी के उपर सवाल उठा ली जाए बट प्रॉब्लम यह उड़ जाती है कि यह बच्चे एक ही एक्जामीनेशन हॉल में बैठे थे इस चीज का भी यहां पर दावा किया जा रहे है उसी एक बहुत ही बड़ी बड़ा खलासा हुआ है कि पांच मई को जब यह एक्जाम करवाया गया था ना तो बिहार में और इसके रिगारिंग यह विवाद चल गय लिए था कि नीट का जो एक्जाम था ओर लेडी कोश्चन पेपर लीक किया गया था और यहां पर बीस बच्चों के उपर टोटल कुछ फैमिलीस के उपर भी यह इलजाम लगा था कि उन्होंने पचास पचास लाक रूपए देकर पचास लाक रूपए देकर एक्जाम से एक दिन पहले कोश्चन पेपर यहां पर लीक कर वाले था और यहां पर बच्चों के पास कॉश्चन पेपर और लेडी पहुंच चुका था यह सारे के सारे यह पर एलिटिशन लगे अब हमें यह भी देखना है कि देखिए रिजल्ट कब आए चार जून को चार जून से पहले ही 1st of June को शिवानगी मिश्रा जी ने अल्डेडी सुप्रीम कोट में एक यहाँ पे रिट पेटिशन फाइल कर दी थी regarding the allegations of the leaking of the question paper of the national eligibility come interest test under graduate यानि कि नीट यूजी के अगेंस्ट यहाँ पर अल्डेडी allegations ही लग चुके थे result आने से पहले भी कि यह exam already leak हो चुका है और इसको यहाँ पर अल्डेडी दुबारे exam करवाया जाए national testing agency के अगेंस्ट यह पूरा का पूरा यहाँ पर case file हो चुका था और हमें क्या पता लगा कि यहाँ पर मई के महीने में जिस दिन exam हुआ था उससे एक दिन पहले paper leak हुआ था विहार police ने already इस के regarding कुछ लोगों को arrest भी कर लिया था और उसके बाद यहाँ पर application भी file कर ली गई है supreme code के पास जहाँ पर supreme code के पास क्या पता लगा कि application चार जून से पहले ही file की गई है अब हम नहाँ यहाँ पर results को देखते हैं कि देखिए इन results को when we go to the national testing agency अगर हम लोग national testing agency के results को देखे ना तो यह हमें results देखने को मिलते national testing agency के जो की exam को conduct करवाते है नीट के you see जब हम लोग results को देखते हैं तो यहाँ पर एक चीज पता लगती है कि जो total जो बच्चे यहाँ पर जिनकों जिनों ने यहाँ पर टॉप की है उनके marks के regarding उनके marks के regarding यहाँ पर एक विवाद उरता है वो हम लोग बात करें यू सी यह हमें क्या पता लग रहे है yes यह देखिए in this case जो यहाँ पर result आया है यहाँ पर न जो बच्चे है rank number 62 से लेके 69 इनका result अगर हम लोग देखे rank number 62 से लेके 69 तक तो हमें क्या पता लग रहे है देखिए 230701 यानि कि जो serial number है students का वो total यहाँ पर same है अब देखिए 2307010 2307010 2307010 2307010 2307010 2307010 2307010 रैंक 62 से लेके 69 तक सब स्टुडेंट्स का जिन्हों ने टॉप की है जिनके सब के सब यहाँ पर 720 मार्क्स आए है तोटल यहाँ पर उनका सीरियल नंबर बिल्कुल सेम था और अगर हम इंका इन्रोल्मेंट नंबर की बात करें जो कि आखरी तीन नंबर यहाँ पर इन्रोल्मेंट नंबर है वो इनका इन्रोल में नमबर भी सेम या तो एख क्लासरूम में बैठे थे या फिर बिलकुल पास-पास ही इनका इनका सेंटर था तो यहां से हमें यह चीज पता लग रहे जो कि स्टूरेंट से आपर इस सब्का यहां पर स्क्रीन शोट यहां पर बेज रही है and secondly results को लेके कि बच्चों के 718 या 719 marks बन कैसे सकते हैं because इसमें 1 number की यहां पर negative marking भी थी या तो आपके 715 marks बनेंगे या आपके 720 marks बनेंगे तो इसके regarding भी यहां पर पूरा पूरा विवाद यहां पर चल रहा है जिसके कारण students अभी यहां पर बोल रहे हैं कि अगर हम अपने education system को देखें तो हमें काफी बार यह पता लगता है कि एग्जाम्स लीक होने के कारण administration के ऊपर तो कोशन आता है बच्चों का करियर खराब हो जाता है बच्चों का यहां पर education system के ऊपर कोई विश्वास नहीं रहता और वो अपने education को छोड़के कुछ और करने लग जाते हैं यह बहुत बार हमने देखा है कि कुछ-कुछ बच्चे एक्जाम देते हैं जुडिश्चिरी में भी हमने काफी बार देखा है कि भाई सब पेपर लीक हो गया या फिर या फिर पेपर बहुत लंबा टाइम आता ही नहीं है जिसके कारण बच्चे frustrated होते रहते हैं पूरा-पूरा साल पेपर नहीं आ रहा जब पेपर आया प्रिलिम्स का एक्जाम लीक हो गया या फिर answer की आपको गलत दे रहे हैं यह सारे के सारे जो विवाद हैं जो की administration को दे meet students और यह जो पूरा-पूरा विवाद है इसके regarding एक explanation मिलनी चाहिए कि यह कैसे यहाँ पर possible हुआ है So I will see you guys again. Thank you so much. Jai Hind. Take care.